दोस्तों नमस्कार, एनसीईआरटी गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली आठ दशमलव दो के प्रश्न संख्या एक के चौथे भाग को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित के मान निकालिए। दोस्तों भाग संख्या चार में भी हमें त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान रखना है और इसे सॉल्व करना है। तो आइए सबसे पहले जो दिया हुआ है उसे लिख लेते हैं। सवाल लिख लिए। अब हमें बारी बारी से साइन तीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री और कोसेक साठ डिग्री का मान रखना है। तो आइए देख लेते हैं साइन तीस डिग्री का मान कितना है। तो साइन तीस डिग्री का मान है एक बटा दो, तो लिख लेंगे एक बटा दो। इसके बाद प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे। अब है टेन पैंतालीस डिग्री, तो देख लेते हैं टेन पैंतालीस डिग्री का मान कितना है। टेन के सामने और पैंतालीस डिग्री के नीचे कितना है, एक है, इसलिए टेन पैंतालीस डिग्री का मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो इसको लिख लेंगे एक। इसके बाद माइनस है तो माइनस देंगे। इसके बाद है कोसेक साठ डिग्री, तो कोसेक साठ डिग्री का मान है दो बटा रूट अंडर तीन, दो बटा रूट अंडर तीन। अब ये बटा है तो हम यहाँ पे बटा दे देंगे। इसके बाद नीचे वाले का काम करेंगे तो नीचे क्या है, सेक तीस डिग्री, तो सेक तीस डिग्री का मान है दो बटा रूट अंडर तीन, तो लिखेंगे दो बटा रूट अंडर तीन, दो बटा रूट अंडर तीन, प्लस है तो प्लस देंगे। कॉस साठ डिग्री है तो कॉस साठ डिग्री का मान है एक बटा दो, तो लिख लेंगे एक बटा दो, एक बटा दो। इसके बाद प्लस है तो प्लस देंगे। अब है कॉट पैंतालीस डिग्री, तो तो कॉट पैंतालीस डिग्री का मान कितना है, एक है, तो लिखेंगे एक। अब क्या करना है कि अगर कोई संख्या अकेला होता है तो उसके नीचे हम एक दे देते हैं, यहाँ भी हम एक दे देंगे। इसके बाद क्या करना है कि ऊपर के संख्या का काम अलग करना है, नीचे के संख्या का काम अलग करना है। तो ऊपर का हम बटा का जोड़ घटाव बना लेते हैं। ऊपर हमें क्या करना है कि सबसे पहले एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम निकालते समय आपको ध्यान ये देना है कि अगर नीचे वाला संख्या यानी हर एक जैसा नहीं होता है तब हम इसका क्या कर देते हैं, गुना कर देते हैं। तो यहाँ दो है, एक है और रूट अंडर तीन है, तो दो एकम दो, और जब रूट तीन से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा मेरा दो रूट अंडर तीन। अब हमें क्या करना है कि दो रूट अंडर तीन में दो से भाग देना है। तो आइए हम आपको भाग करना भी सिखाते हैं। दो रूट अंडर तीन हमें भाग कितना से देना है, दो से। तो जब हम इसमें दो से भाग देंगे तो दो से दो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो क्या बच गया, रूट अंडर तीन। और रूट अंडर तीन का गुना एक से करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट अंडर तीन में एक से गुना हो जाएगा तो ये हो जाएगा मेरा रूट अंडर तीन। प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे। इसके बाद क्या करना है कि दो रूट अंडर तीन में एक से भाग देना है। तो जब आप दो रूट अंडर तीन को एक से भाग दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, दो रूट अंडर तीन ही बचेगा। और दो रूट अंडर तीन का गुना जब आप एक से करेंगे तो ये आ जाएगा दो रूट अंडर तीन। इसके बाद माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे। दो रूट अंडर तीन में जब हम रूट अंडर तीन से भाग देंगे तो देखिए क्या होता है, दो रूट अंडर तीन में रूट अंडर तीन से भाग देना है तो रूट अंडर तीन से रूट अंडर तीन कट जाएगा तो क्या बचेगा, दो। और जब दो का गुना जब दो से होगा तो ये क्या होगा, चार। इसी प्रकार अब हमें नीचे का भी काम करना है। ये बटा है तो हमें बटा दे देते हैं। अब इसके बाद में रूट अंडर तीन, दो और एक का एलसीएम निकालेंगे तो यहाँ भी अलग अलग संख्या है तो इसका भी क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा। तो इसको हम लिख लेते हैं दो रूट अंडर तीन। अब दो रूट अंडर तीन में जब हम रूट अंडर तीन से भाग देंगे तो क्या होगा, रूट अंडर तीन से रूट अंडर तीन कट जाएगा, क्या बचेगा दो। और जब दो का गुना जब दो से होगा तो क्या हो जाएगा, चार। इसके बाद प्लस है तो प्लस का चिन्ह देंगे। अब दो रूट अंडर तीन में दो से भाग देंगे तो दो से दो कट जाएगा तो क्या बचेगा, रूट अंडर तीन। और जब हम रूट अंडर तीन का गुना एक से करेंगे तो ये आ जाएगा रूट अंडर तीन, प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे। इसके बाद दो रूट अंडर तीन में जब हम एक से भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, अभी भाग दिए थे दो रूट अंडर तीन में एक से भाग दिए थे तो क्या आया था, दो रूट अंडर तीन आया था। और जब हम एक से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा मेरा दो रूट अंडर तीन। अब क्या करना है कि दो रूट अंडर तीन और एक रूट अंडर तीन जब दोनों को जब जोड़ते हैं तो क्या होता है, दो रूट अंडर तीन और एक रूट अंडर तीन क्या हो जाएगा, तीन रूट अंडर तीन। इसके बाद माइनस चार है तो लिखेंगे माइनस चार और बटा में कितना है, दो रूट अंडर तीन, दो रूट अंडर तीन। ये बटा है तो ये बटा देंगे यहाँ। इसके बाद में दो रूट अंडर तीन और एक रूट अंडर तीन क्या हो जाएगा, दो और एक तीन रूट अंडर तीन और ये हो जाएगा प्लस का चार बटा दो रूट अंडर तीन।
अब इसके बाद क्या करना है कि इस संख्या को ज्यों का त्यों लिखना है। तो तीन रूट अंडर तीन माइनस चार बटा है दो रूट अंडर तीन। अब क्या करना है, गुना का चिन्ह देना है, नीचे वाले संख्या को ऊपर ले जाना है और ऊपर वाले संख्या को नीचे ले आना है। तो क्या हो जाएगा, दो रूट अंडर तीन ऊपर चला जाएगा और तीन रूट तीन प्लस चार नीचे आ जाएगा, तीन रूट तीन प्लस चार। अब इससे एक कट जाएगा क्योंकि सेम संख्या है। इसके बाद इसको हम लिख लेते हैं तीन रूट अंडर तीन माइनस चार बटा तीन रूट अंडर तीन प्लस चार। अब हमें करना है हरों का परिमेयीकरण। तो लिख लेते हैं सबसे पहले हर का परिमेयीकरण करने पर। तो आपको पता है ना कि हर का परिमेयीकरण कैसे करते हैं। नीचे वाली संख्या से अंश और हर दोनों में गुना कर देते हैं, सिर्फ इसका चिन्ह चेंज कर देते हैं। जैसे प्लस है तो माइनस वालों से गुना करेंगे, माइनस रहेगा तो प्लस वाले से गुना करेंगे। तो लिखेंगे तीन रूट अंडर तीन माइनस का चार और क्या है तीन रूट अंडर तीन प्लस का चार। इसमें हमें गुना कर देना है, इस संख्या से गुना करना है लेकिन इसका चिन्ह चेंज कर देना है। तो क्या हो जाएगा, तीन रूट अंडर तीन प्लस का चार है तो क्या हो जाएगा माइनस का चार, और सेम इसी संख्या से नीचे भी गुना हो जाएगा तो तीन रूट तीन माइनस चार। अब इसका इसका गुना करना है और इसका इसका गुना करना है। आइए हम आपको गुना करके दिखलाते हैं। क्या है, तीन रूट अंडर तीन माइनस चार और ये है आपका तीन रूट अंडर तीन माइनस चार। इसका गुना करना है तो क्या हो जाएगा, रूट के बाहर का गुना रूट के बाहर के साथ होता है, तो तीन में तीन से गुना होगा तो कितना होगा नौ गुने रूट अंडर तीन, और रूट अंडर तीन का जब हम गुना करते हैं तो ये आता है रूट अंडर नौ, और जब रूट अंडर नौ को जब हम बाहर करते हैं तो कितना आता है तीन। इसके बाद देखिए क्या करना है, प्लस है ये और ये भी प्लस में है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, रूट के बाहर वाले संख्या का गुना हो जाएगा इससे, तो क्या हो जाएगा चार तिया बारह, ये रूट तीन रहेगा ऐसे ही। इसके बाद में प्लस माइनस माइनस चार तिया बारह और रूट तीन ऐसे ही लिख देंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस और चार चौके सोलह।
तो ये आपका हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, बारह बारह चौबीस, रूट अंडर तीन और प्लस सोलह। अब इसको इसको क्या करना है, जोड़ लेना है। तो सात और छः तेरह के तीन हासिल एक, दो तीन और एक चार, तैंतालीस, ये हो जाएगा माइनस चौबीस रूट अंडर तीन। तो फाइनल जो मेरा आ गया ऊपर का काम करके वो आ गया तैंतालीस माइनस चौबीस रूट अंडर तीन। तो इसको लिख लेंगे तैंतालीस माइनस चौबीस रूट अंडर तीन बटा, अब नीचे वाले का काम करते हैं तो नीचे क्या है, तीन रूट अंडर तीन प्लस चार, ये है तीन रूट अंडर तीन माइनस चार, जिसके आगे कोई चिन्ह नहीं होता है, इसका मतलब है कि यह प्लस में है, तो प्लस प्लस क्या हो जाएगा, प्लस का चिन्ह हो जाएगा, और तीन तिया क्या हो जाएगा नौ, और रूट अंडर तीन का गुना रूट अंडर तीन से, तो रूट अंडर नौ, रूट अंडर नौ का जब हम वर्गमूल बनाएंगे तो क्या आएगा, तीन आ जाएगा, प्लस प्लस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, चार तिया बारह रूट अंडर तीन, प्लस माइनस माइनस चार तिया ही बारह रूट अंडर तीन, और माइनस प्लस माइनस चार चौके सोलह, तो नौ तिया क्या हो जाएगा सत्ताईस, और प्लस बारह रूट तीन से माइनस बारह रूट तीन क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, और ये आ गया माइनस का सोलह। तो जब इसको हम घटा देंगे तो सात में से छः जाएगा तो कितना बचेगा एक, और दो में से एक माइनस हो जाएगा तो क्या बचेगा एक, यानी नीचे आ गया ग्यारह, तो ग्यारह हो गया। यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो समझ में आ गया है तो दोस्तों में शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।